Subscribe कीजिए bvisitor चैनल को और बेल आइकन को दबाएं ताकि नई वीडियो सबसे पहले आप देख पाएँ।
गुड मॉर्निंग दोस्तों, मेरा नाम साहिल, आप देख रहे हैं bvisitor जानकारी इसमें आपको फ़ायदा। जी हाँ, जानकारी इसमें आपको फ़ायदा। दोस्तों, यूपी सरकार ने हाल ही में एक पोर्टल जो है लॉन्च किया है जिसका नाम है e pension portal. अब ये पोर्टल क्या है, इसमें यूपी के अंदर जो व्यक्ति रिटायर्ड हो चुके हैं अब उन्हें पेंशन के लिए कहीं भी धक्के खाने की ज़रूरत नहीं है। ऑनलाइन ही वो अपना फॉर्म भर सकते हैं, ऑनलाइन ही वो उनकी पेंशन आई है या नहीं आई है वो चेक कर सकते हैं। तो ये सब तरीके आप एक साइट पर जाकर देख सकते हैं, जो कि मैं भी आपको दिखाने वाला हूँ। कंप्यूटर स्क्रीन पर सब कुछ मैं ऑनलाइन दिखाऊंगा, आपको स्टेप बाय स्टेप करना है। इससे आप घर बैठे ही अपनी रिटायरमेंट के बाद जो भी आपकी पेंशन है, कब आएगी, कितनी आएगी, सब पता लगा सकते हैं। दोस्तों, ये है इनका ऑफिशियल पोर्टल जो कि अभी लॉन्च किया गया है यूपी सरकार द्वारा। जितने भी पेंशनधारी हैं उनको इसमें फ़ायदा मिलने वाला है। अब सबसे पहला काम है यूज़र मैनुअल्स, जो कि आपको दिख रहा है यहाँ पे न्यू ऑप्शन दिखाई दे रहा है। हम पहले यहाँ पर समझेंगे, पेंशन यूज़र मैनुअल पर क्लिक करना है। अब जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे आपके सामने एक नया पेज ओपन होकर आ जाएगा, जो कि कुछ इस तरह का आपको दिखने वाला है। अब नीचे की तरफ चलते हैं। यहाँ पर सारी चीज़ें आपको डिटेल में बताई गई हैं, आपको किसी से कुछ भी पूछने की ज़रूरत नहीं है। यहाँ पर देखिए डीडीओ के बारे में हो या कोई और इन्फॉर्मेशन आपको देखनी हो, एक्टिवेशन, एसएमएस, ईमेल, सब मिलेगा आपको यहाँ पर। सबसे पहले चलिए नीचे ये देखिए, पेंशनधारी जो लॉगिन करना चाहते हैं उनके पास पेंशन आईडी ज़रूर होगी, वो यहाँ पर पेंशन आईडी डाल सकते हैं। उसके बाद mobile number डालकर, ओटीपी डालकर, जो ओटीपी आएगा वो यहाँ डाल देना है और ये जो नंबर दे रखा है इसको यहाँ डाल देना है और लॉगिन करके आप पूरी डिटेल्स ले सकते हैं, आपकी पेंशन आई है या नहीं आई या स्टार्ट हो चुकी है, सब कुछ आपको यहाँ से लॉगिन करने पर पता लग जाएगा। आफ्टर that उसके बाद आप देखेंगे यहाँ पर आपको दिखेगा पेंशन एप्लीकेशन फॉर्म, कुछ इस तरह की इंफॉर्मेशन आप देख सकते हैं जो कि आपको दिखेगी, जिसमें आप पेंशनर्स की डिटेल, जो भी पेमेंट है वो देख सकते हैं, family details, LTA nominee details और फ़ोटो अपलोड कर सकते हैं। ये सारा फॉर्म आप फिल कर सकते हैं ताकि जो बेसिक इन्फॉर्मेशन है वो आप डाल सकें। फिर नीचे की तरफ आइए, यहाँ पर देखिए लिख रखा है इंस्ट्रक्शंस फॉर फॉर्म फिलिंग, जो भी फॉर्म है उसको फिल करने के लिए बातें बताई गई हैं कि क्या-क्या चीज़ें आपको ध्यान में रखनी है। ये देखिए यहाँ पर सारा डिटेल में बताया गया है, फॉर्म कैसे भरना है, सर्विस हिस्ट्री कैसे भरनी है, पीडीएफ चीज़ें कैसे अपलोड करनी है, 500 केबी तक अपलोड कर सकते हैं, फ़ोटोज़ हो गई, ये सारी चीज़ें आपको दिखेंगी। और यही बात हिंदी में यहाँ पर भी बताई गई है।
अब उसके बाद देखिए ये फॉर्म आ जाएगा आपके पास, ये पूरा फॉर्म फिल कर देना है आपको। जब, जब आप ये पूरा फॉर्म भर रहे होंगे, इसमें employee ID, male female, father name, date of birth, ये देखिए सारी इन्फॉर्मेशन यहाँ पर बताई गई है, आपको देख देख के आप भर सकते हैं इसमें से। उसके बाद नीचे अगर आप आएंगे फिर आपके सामने ये एप्लीकेशन फॉर्म का सेकंड पेज जो है पार्ट टू दे रखा है, वो आपको फिल कर देना है। आप सारी चीज़ें यहाँ पर डाल देंगे और उसके बाद नीचे की तरफ आएंगे, यहाँ पर देखिए जब आप ये देखेंगे तो इस तरह का पेज आपके सामने आ जाएगा जिस पे आपको लिखा होगा click here to add more family details. अगर आपको और फैमिली की डिटेल्स ऐड करनी है तो यहाँ पर जाकर आप ऐड कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर आपको दिखेगा add more details L T A pensioners. अगर कोई और भी पेंशनर्स है, यहाँ पर देखिए लिखा भी है इसके बारे में, कार्मिक द्वारा अपने परिवार का विवरण जो आपको यहाँ बताना है, जो भी आपके परिवार, जो परिवार के सदस्य हैं उनकी डिटेल्स यहाँ पर बता सकते हैं। ऐसे ही नीचे तरफ आएंगे तो यहाँ पर देखिए आपके सामने कुछ इस तरह का पेज आ जाएगा जिससे कि आपको एक फ़ोटो और सिग्नेचर और अपना जो है आपका स्कोर स्पाउस सिग्नेचर जो है वो भी यहाँ पर अपलोड कर देना है और अपलोड यहाँ जो निशान दे रखा है इस पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक कर देंगे उसके बाद यहाँ पर टिक मार्क कर दीजिए और टिक मार्क करने के बाद सबमिट कर दीजिए। देखिए ऐसा फॉर्म आपके सामने हो जाएगा जो कि डीडीओ को आगे करेगा और आप देख सकेंगे और डायरेक्टली चीज़ें अप्लाई कर सकेंगे। ये डीडीओ के लिए है बेसिकली, यहाँ पर भी वही चीज़ आपके लिए अप्लाई होती है जो उसमें है। देखिए इस तरह का पेज आपको दिखेगा। तो यही सारा तरीका है। अब मैं आपको प्रैक्टिकल दिखा देता हूँ कि आपको कैसे कहाँ से मिलेंगी ये सारी चीज़ें। आपको सिंपल वापस जाना है, ये देखिए पेंशनर लॉगिन, यहाँ पर क्लिक करें। यहाँ पर आपको अपनी आईडी, mobile number, यहाँ पर ओटीपी डालें। जैसे ही ओटीपी आएगा और कैप्चर डाल के लॉगिन करें। यहाँ से आप डायरेक्टली सारी चीज़ें पता लगा सकते हैं। केस का स्टेटस, जैसे आपने अप्लाई किया हुआ है तो आपको चेक करना है कि मेरी पेंशन स्टार्ट हो चुकी है या आ, कुछ डिले है या जो भी इशू है वो यहाँ से आप पता लगा सकते हैं। केस का स्टेटस जैसे कि एंटर your employee ID और यहाँ पर ये जो नंबर है ये यहाँ डाल देना है आपको। ये सब करके सबमिट कर दीजिए। और डाउनलोड पीपीओ, अगर आपको पीपीओ डाउनलोड करना है तो यहाँ पर क्लिक करें। क्लिक करने के बाद यहाँ पर आप यहाँ से जो है इन्फॉर्मेशन ले सकते हैं। यहाँ पर ओटीपी डालें, कैप्चा डालें और इसी तरीके से ऊपर भी आप इन्फॉर्मेशन डाल के इन्फॉर्मेशन ले सकते हैं। तो दोस्तों यही एक तरीका है, बिल्कुल सिंपल तरीका है आपको कैसे अप्लाई करना है। यूज़र मैनुअल यहाँ पर दिया गया है, यहाँ से जाके आप प्रॉपरली एक एक चीज़ को सही तरीके से कर सकते हैं।
और एक बात मैं आपको और बता दूं, लेकिन मान लीजिए आपको कुछ भी समझ में नहीं आ रहा है तो हेल्प डेस्क यहाँ पर आपको क्लिक करना है। विजय कुमार राठौर, इनका mobile number दिया है, ईमेल आईडी दी है। अंजू शुक्ला, इसका भी mobile number है और आपको ईमेल आईडी है, और पेंशन डायरेक्टरेट के भी ईमेल आईडी और ये आपको नंबर दिए गए हैं। आप यहाँ से पूरी इंफॉर्मेशन लेकर जो भी चीज़ें आपको गलत लगती हैं आप सही करवा सकते हैं। दोस्तों, इसके अलावा आपको किसी भी योजना के बारे में कोई जानकारी चाहिए हो तो वीडियो के कमेंट सेक्शन में उसका नाम लिखिएगा। साथ में डेली बेसिस पर गवर्नमेंट जॉब्स के अपडेट्स पाने के लिए आपको मेरे चैनल के कम्युनिटी सेक्शन में जाना होगा। वहां पर आपको डेली गवर्नमेंट जॉब्स के अपडेट्स देखने को मिलने वाले हैं। साथ ही साथ इसके अलावा एक बात आपको और ध्यान रखनी है, देश में जितने राज्य हैं उन सब की योजनाएं मैंने अपने चैनल की प्लेलिस्ट के अंदर ऐड कर रखी है। अलग-अलग राज्य की अलग-अलग प्लेलिस्ट है, तो आप वहां से सभी राज्यों की योजनाओं का फ़ायदा भी ले सकते हैं। एक बात मैं आपको और बता देना चाहता हूं, आने वाली वीडियोस के अंदर इसी तरह की योजनाएं, इसी तरह की इन्फॉर्मेशन आपको देखने को मिलेगी, चाहे वो किसी की भी राज्य की हो, छत्तीसगढ़ की हो, पंजाब की हो, हिमाचल की हो, आंध्र प्रदेश की हो, किसी भी राज्य की हो, आपको ऐसे ही मिलती रहेंगी और आप सभी राज्यों की योजनाओं का फ़ायदा लेते रहेंगे। तो दोस्तों, अगर आपको वीडियो ये अच्छी लगी है तो इसे लाइक कीजिए, चैनल को Subscribe कीजिए, वीडियो के बेल आइकन पर क्लिक कीजिए ताकि नए वीडियोस के अपडेट्स आपको मिलते रहें। जय हिंद, जय भारत।